Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नजर।
बिहार के मौसम में लगातार हो रहे बदलाव से अब लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। कहीं धूप तो कहीं आसमान में बादल छाए हुए हैं। बता दें कि बिहार में लू और लू ने लोगों को बेहाल कर रखा है, लेकिन अब उम्मीद की जा रही है कि अगले 48 घंटों में राहत मिलेगी। वहीं बिहार में 48 घंटे में मानसून दस्तक दे सकता है। हालांकि पटना में आज भी लू का प्रकोप जारी रहेगा। रविवार को मौसम विभाग ने अगले 48 घंटे में बिहार के उत्तरी हिस्सों में कई जिलों में बारिश की संभावना जताई है। दूसरी तरफ पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी बिहार में मौसम शुष्क रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार उत्तर पश्चिम बिहार के पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण में एक दो स्थानों पर बारिश की संभावना है। तो वहीं ये भी कहा जा रहा है कि उत्तर मध्य बिहार के सीतामढ़ी, मधुबनी और बिहार शिवहर जिले में एक दो जगहों पर बारिश होगी। बात करें उत्तर पूर्वी बिहार की तो सुपौल, अररिया, किशनगंज में भारी बारिश होगी। इसके साथ ही पूर्णिया और कटिहार जिले में एक दो जगहों पर बारिश की संभावना है। आपको बता दें कि दक्षिण पश्चिम बिहार और दक्षिण मध्य बिहार के भी मौसम शुष्क रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। वहीं मौसम विभाग ने दक्षिण पूर्व बिहार के भागलपुर जिले में एक दो जगहों पर बारिश होने की जानकारी दी है। मौसम विभाग का कहना है कि पटना, सारण, शेखपुरा और औरंगाबाद जिलों में लू चलेगी। वहीं पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, सुपौल, अररिया, पूर्णिया, भागलपुर और कटिहार जिले में बारिश की संभावना है। किशनगंज जिले में एक दो स्थानों पर गरज के साथ तेज बारिश की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार केरल में मानसून पहुंच गया है। इसके साथ ही सिक्किम के कुछ हिस्सों में भी मानसून पहुंच गया है। आने वाले 24 से 48 घंटों में बिहार के लोगों को गर्मी से राहत मिलने की संभावना है।
Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नजर।